साथियों, आज हम फुलेरा विधानसभा में आए हैं और इस विधानसभा में हमने अलग अलग ढाणियों में जाके बात की है, जो ये पूरा चर्चा किया, जिससे एक इस विधानसभा का एक परिदृश्य, एक समझ, एक दर्द, जो मुद्दे हैं वो हमारे सामने आए। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस पार्टी जो यहाँ पे उम्मीदवार के रूप में है, उनके एजेंडे में जो जनता के असल सवाल है वो बिल्कुल नहीं है, जो बहुत ही चिंता का विषय है। साथियों, आज हम फुलेरा विधानसभा में हैं और फुलेरा विधानसभा में जो सीपीआई सीपीआईएम के उम्मीदवार है बनवारी लाल कुड़ी जी, उनका एक विधानसभा क्षेत्र है और इस विधानसभा क्षेत्र के हम एक गांव के अंदर एक ढाणी में जो है आए हुए हैं। तो हम इनसे ही जानकारी लेंगे कि इस विधानसभा की क्या स्थिति है, इन्हीं से बात करेंगे। हाँ, आपका नाम बताएंगे?
भीमाराम।
भीमाराम। आप क्या किसान हैं?
किसान।
आप ये बताएं कि जो ये फुलेरा विधानसभा है, उसमें जो है अभी जो विधानसभा चुनाव है उसमें सीपीआईएम की क्या स्थिति है?
बनवारी लाल कुड़ी नहीं देना आपको तो वोट, अरे नहीं जीता वाला।
हाँ, जो बनवारी लाल कुड़ी है उसको आप क्यों वोट दोगे? सीपीआईएम को क्यों वोट दोगे?
देखो साहब, बिजली बोर्ड के माए जो बिल माफ करवा दिया, बिरसियार कौन बढ़वा दी कर्जा माफ कराया साहब सोसाइटी के मान पचास पचास हजार रुपया एक जना के।
था?
बिजली का बिल का मान जो आठ सौ रुपया महीना का माफ करवा दिया साहब। जी हम सत्तर दिन को दिन दियो तो बढ़िया बिजली बोर्ड के मायने तहसील के मायने भाई आठ सौ रुपया महीना का जिसको माफ करवा दिया तो खूब फायदा ही हो गया किसानों को लिए।
ये दूध
दूध के जिसको बोनस दिवा की बात है भाई, बोनस की गेल पड़ रही है, एक किलो हमारा दो रुपया बोनस का।
आपसे मिलने कभी आए बीजेपी कांग्रेस वाले?
नहीं नहीं, कौन आया मिल बाट मिल बाट काटा होता जीत जाए चलो आपका चल जाए, मेरे मिल भाई जरूरत कटी पड़ रही जमाने।
तो अब इस बार जो है आप वोट किसको करोगे आप?
बनवारी लाल कुड़ी को देंगे वो तो वोट। यहाँ गांव में आसपास का गांव में सभी आई बोल रहे थे भाई कांग्रेस जीता नहीं गए।
ये फुलेरा विधानसभा में एक ढाणी में गए हैं और हमारे साथ जो है एक युवा किसान है जो किसानी भी करते हैं और इनके परिवार से भी पुश्तैनी किसानी हुई है, जो हमारे साथ आज जुड़े हैं। इनसे जानेंगे कि इसकी विधानसभा की स्थिति क्या है। आपका नाम बताएंगे?
देवीलाल सुंडा।
अच्छा, आप ये बताएंगे कि इस फुलेरा विधानसभा की अभी जो चुनाव चल रहे हैं उसमें क्या स्थिति चल रही है?
ये है बनवारी जी कुड़ी, इन्हीं का सहयोग रहा है साल दो साल से, और जो बीजेपी की सरकार थी उन्होंने तो हमारे साथ कुछ नहीं किया हमारे लिए।
बनवारी लाल कुड़ी जी ने क्या किया?
इन्होंने पहला काम तो हमारा कर्ज माफ करवाया, दूसरा काम इन्होंने हमारे सत्तर दिन का धरना देके रैनवाल में जो मंडी बंद थी उसको चालू करवा दी, और और भी कई काम है ऐसे, जैसे सरस डेयरी का बोनस, और दूसरा टोल, राजस्थान के टोल माफ़ करवा दिए और बहुत से सहयोग है इनके हम, हमारे साथ। बिस, बिसलपुर की पानी के लिए लड़ाई लड़ी है इन्होंने और भी बहुत सारे काम किए हैं हमारे लिए। और भी हमारे को ऐसे लगता है कि ये हमारे लिए कुछ कर सकते हैं।
बीजेपी कांग्रेस के कभी कोई उम्मीदवार या कोई आपके पास आया कभी किसानों की समस्याओं को लेकर?
ये आते हैं सिर्फ चुनावों के लिए, जब चुनाव होते हैं तब आते हैं और पाँच सात बार आए और फिर चुनाव होने के बाद में पाँच साल में कभी भी दर्शन भी नहीं देते।
हाँ, एक, एक किसान होने के नाते आप ये बताएंगे कि किसान की क्या क्या समस्याएं हैं?
हमारे समस्या पहली तो है दूध की। जो दूध जैसे पानी बीस रुपये लीटर हमारे को बोतल मिलती है तो बीस रुपये लीटर ही दूध जा रहा है हमारा। और दूसरी बात, फसलों का भाव भी कम हो रहा है, बिसलपुर पानी की भी समस्या चल रही है, ऐसे और भी समस्या है।
पानी का जो, जो, जो दूध का सवाल आपने बताया, दूध में जो है लागत कितनी लगती हो?
इसका पैसा वो कम मिलता है, लागत ज़्यादा है इसकी।
अभी जो फसलों के दाम हैं, जो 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 जिस हिसाब से किसान उगाता है, क्या जितना पैसा लगाता है उसके हिसाब से फसलों के जो दाम मिल रहे हैं उससे किसान फायदे में है या घाटे में है?
घाटे में है।
आप समझाएंगे कैसे?
जैसे हमारे डीजल भी का भाव भी ज़्यादा है अब, और जैसे बीज लाते हैं उसका भाव ज़्यादा पड़ता है, खाद वाद जो भी देते हैं उसमें, फिर यूरा यूरिया खाद देते हैं वो भी ज़्यादा पड़ता है, फिर मेहनत करते हैं उसके अनुसार हमारे को भाव नहीं मिलता है इसका।
ये भाव के आप युवा हैं, युवा होने के नाते जो युवाओं के जो सवाल हैं वो क्या हो सकते हैं?
उनके लिए जैसे अब ज़मीन है वो तो इस तरह रह गई, और अब जैसे अब पीढ़ी हमारी जैसे जैसे बढ़ रही है तो वो तो ज़मीन तो वैसे के वैसे रह गई, तो उसके अलावा हमारे को और भी रोज़गार चाहिए, और भी अब खेती के से तो सब कुछ काम होते नहीं है, अब पानी भी कम हो रहा है धीरे धीरे, खेती भी कम होगी तो धीरे धीरे ऐसे तो काम चलेगा नहीं। इसके अलावा और भी कोई कारखानों में कुछ फैक्ट्रियां लगे और कुछ हो तो उनमें भी रोज़गार मिल सके और कोई नौकरी वोकरी का भी काम हो।
साथियों, हम आज एक ढाणी में हैं जिसमें हम एक किसान से बात कर रहे हैं कि इस फुलेरा विधानसभा की स्थिति क्या है, किस तरीके की सिचुएशन है। हमारे साथ एक किसान हैं जो श्रवण कुमार जी हैं, जो हम जिनसे हम ये पूछेंगे कि किसानी की हालत क्या है और राजनीति की हालत इस विधानसभा में क्या है।
वोट लेने के लिए आ जाते हैं और फिर वोट दिए बाद में कोई भी नहीं आता है, कुछ भी काम नहीं किया है हमारे लिए।
पिछले पाँच साल में आपके पास कोई आया जो चुने हुए हैं या इससे पहले कभी जो चुनाव के बाद
वोटों के वोटों के लिए आए हैं, बाद में नहीं आए हैं हमारे पास में कोई भी।
कोई आपकी समस्या लेके, समस्या सुनने के लिए कभी आए कोई आपके? अभी
कोई भी नहीं आए हैं, बीजेपी भी नहीं आई, कांग्रेस भी नहीं आई, कोई भी नहीं आई है।
अभी आपकी विधानसभा में अभी क्या स्थिति है?
बनवारी लाल कुड़ी की है सब।
जो लाल झंडे वाले हैं।
हाँ जी, बनवारी लाल कुड़ी।
बनवारी लाल कुड़ी ने क्या किया ऐसा?
बनवारी लाल कुड़ी किसानों के लिए धरना दिया और धरना दे के कर्जा माफ़ करवाया, जितना हो सका जितना कर्जा माफ़ किया।
और कर्जे माफ के अलावा और कुछ किया?
बिजली बोर्ड में जाके और बिजली बोर्ड वाले को दबाव देके और भी नहीं भरा हमारे दो साल के अंदर कुछ भी।
मंडी का कोई सवाल था उसमें कुछ हुआ?
हाँ सर, सत्तर दिन का धरना दिया बनवारी लाल कुड़ी ने और सत्तर दिन में मंडी चालू करवाया हमारे।
तो इस बार अपना वोट आप किसको दोगे?
बनवारी बनवारी लाल कुड़ी को।
और बीजेपी कांग्रेस को नहीं दोगे?
नहीं देंगे, बिल्कुल भी नहीं देंगे, स्याही भी नहीं लगाएंगे।
हमारे साथ जो है ये माता जी हैं, बहुत ही बुजुर्ग है इस विधानसभा से, और इनसे थोड़ा सा पूछेंगे। माता जी, अभी इस विधानसभा में क्या करने वाले हो अभी?
बनवारी कुड़ी ने मैं तो वोट दिया।
बन, बनवारी लाल कुड़ी को क्यों वोट करोगे?
वो आधी रात का भी तैयार रहे माते कहीं भी काम ते कहीं भी काम ते आ जाए से।
बेटा आप अपना नाम बताएंगे?
मेरा नाम ममता चौधरी है।
इस विधानसभा में बच्चों की एजुकेशन को लेकर के क्या स्थिति है?
इसमें बहुत समस्या है, लड़कियां बहुत पढ़ाई करती है, बहुत मेहनत करती है, फिर भी नौकरी नहीं लगती है।
ना चाहिए।
मैं ये चाहती हूँ कि हमारी सभी लड़कियों के लिए कोई हमें नौकरी लगना चाहिए और खूब मेहनत करते हैं फिर भी नहीं लगती है लड़कियाँ। गांव में रेनवाल में कॉलेज, सरकारी कॉलेज बननी चाहिए।
बच्चियों को पढ़ाने के लिए सारे लोग भेजते हैं, नहीं भेजते हैं कुछ लोग?
कुछ नहीं भेजते हैं, कोई गरीब होते हैं वो भी नहीं भेजते हैं अभी तो, कि फीस ज़्यादा लगने लगी है कॉलेज में, कि कॉलेज में हर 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 काम में ज़्यादा फीस करने लग गए।
अच्छा, फीस के कारण बहुत सारे बच्चियां स्कूल नहीं जा रही।
हाँ, मैं चाहती हूँ कि आज के ज़माने में अपने बेटे और बेटियों को सबको सम्मान रखना चाहिए और सबको सबको नौकरी लगवाना चाहिए कि उनका एक समान अधिकार देना चाहिए।
ऐसा
मैं किसान की बेटी हूँ, हम खूब मेहनत करते हैं और खूब फसल भी होती है, पर इनके कुछ भी भाव नहीं होते हैं और मेहनत करके हम फसल को उगाते हैं और फिर उनको काटते हैं और फिर बाजार में बेचते हैं, इनके भाव कुछ भी नहीं है, हमारी फसल का नुकसान होता जा रहा है। पशुपालन करते हैं और दूध भी डेयरी में दूध भी बेचते हैं, इनके कुछ भी ये कुछ भी दाम नहीं है, बीस रुपये लीटर है। बनवारी लाल कुड़ी को सपोर्ट करना चाहते हैं क्योंकि हमारी हर बात सुनवाई करते हैं। हम जब कुछ भी काम होता है तो हम फ़ोन पर बात करते हैं तो वो तुरंत हमारा काम करने आते हैं। मैं नौजवानों किसानों को ये कहना चाहती हूँ, कांग्रेस और बीजेपी को छोड़कर हमें बनवारी लाल कुड़ी को जिताना चाहिए, उनको हमारी हर बात की समस्या का समाधान करते रहते हैं।
ये जो पूरा चर्चा हमारे सामने है, जिससे साफ होता है कि जो असल सवाल है वो इस राजनीतिक पार्टियों के राजनीतिक एजेंडे में नहीं है। मगर ये ज़रूर पता चल रहा है कि सीपीआईएम ने जिस तरीके से यहाँ पे आंदोलन किए हैं और इस विधानसभा से जो उम्मीदवार हैं बनवारी लाल कुड़ी जी, उनके जो आंदोलन की एक छाप, उनके आंदोलन का एक असर इस विधानसभा की जनता के अंदर है, जो कहीं ना कहीं किसान या नौजवान हो, उनके किए गए आंदोलनों को याद करते हुए इस विधानसभा में ज़रूर अपना बात करते हैं। और ये कहते हैं कि हमको एक यूथ एक ऐसा चेहरा चाहिए जो जनता के सवालों को सुन सके, जनता के सवालों को उठा सके।